दस मिनट में हो जाती अब तो भाई साहब खाने की डिलीवरी। बट इसी चीज ने हम सबको बिगाड़ दिया है। अब हमको लगता है यार फटाफट फटाफट सारी चीजें हो जाएं तो जिंदगी में मजा है, वरना जिंदगी ना बड़ी बोरिंग हो जाती है। क्या आपको भी सीए की पढ़ाई करते करते ऐसे ही लगता है? कब तक, आखिर कब तक ये चलता रहेगा प्रभु, जल्दी से सीए पार कराओ ताकि हम जिंदगी में मजे कर सकें। If you also go through all this, this is the video for you. स्वागत है आप सबका इस वीडियो में। मेरा नाम है Shubham, Shubham Keswani. I am a chartered accountant by profession. All India rank eight at CA final level, all India rank twenty nine at CA inter level. इस वीडियो में मैं आपके साथ एक बहुत अहम चीज की बात कर रहा हूं जिससे मुझे ऐसा लगता है कि आपका जो सीए का सफर है बहुत अच्छा हो जाएगा, बहुत सुहावना हो जाएगा एंड आपको हर सब्जेक्ट में, चाहे वो थ्योरेटिकल हो, प्रैक्टिकल हो, कैसा भी सब्जेक्ट हो, कंफर्ट आ जाएगा। दैट इज वन थिंग जो आपको हीरो से हीरो बना देगी। मैं कहता जीरो से हीरो बना देगी। That is patience. Sir patience किस चीज का? पेशेंस चीजों को सीखने का, पेशेंस चीजों को समझने का, पेशेंस चीजों को गलत करके सही करने का। अगर मैं आपको बोलूं आप अकाउंट्स के सवाल करते हो, आप फाइनेंशियल मैनेजमेंट के सवाल करते हो, कॉस्टिंग के सवाल करते हो, कई बार क्या आप फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हो कि मेरे से गलती हो गई? हाँ, उस फ्रस्ट्रेशन का इलाज क्या है? जब भी आपको लगे ना यार ये गलती हो गई, उसे सीखो कि ये जो मेरे से गलती हुई है मुझे इसको दोहराना नहीं है, वापस मैं एक बार इस सवाल को ट्राई करता हूं। हम क्या करते हैं ना, हम उस सवाल को वहीं छोड़ देते हैं और अगले सवाल पे बढ़ जाते हैं, और चांसेस यही रहते हैं कि वही सवाल पेपर में उठ के आ जाता है और वहां बैंड बज जाती है थोड़ी थोड़ी। तो मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि जब जो चीज कर रहे हो उसको पूरी शिद्दत से करो, क्योंकि क्या है ना, अभी जो आपकी रिवीजन चल रही है उसके बाद एक और रिवीजन आएगी, तो जब वो रिवीजन आएगी तो क्या वापस आपने उस चीज के साथ डील करना है? हाँ। तो अगर अभी आपने उसको ठीक से नहीं कर रखा होगा, टाइम देके नहीं कर रखा होगा, पेशेंटली अच्छे से नहीं कर रखा होगा, तो आगे उस चीज के साथ किसको डील करना है? किसी और ने नहीं, आप ही ने डील करके चलना है। क्या ये सिंपल सी बात आपको समझ आ रही है? हाँ सर। तो जब मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में कहा ना कि आपको कंफर्ट आएगा, कंफर्ट इसी से आएगा। यानी अगर आपसे कोई इक्की दुक्की एडजस्टमेंट गलत हो जाती है तो वहीं उसको सीख लो ना गलत क्यों हो रही है, और वापस उस सवाल को करो, और जैसे ही वो सवाल का राइट आंसर आएगा, that is the power of patience. फिर आपको ये कॉन्फिडेंस आएगा कि अगली बार जब आप इस सवाल को उठाओगे तो चांसेस काफी ज्यादा है कि आपका ये सवाल अब ठीक हो जाए। Same goes with theory, audit हो या लॉ हो, पेशेंस रखना जरूरी है। डोंट एक्सपेक्ट कि यार मैंने ये चीज क्लास में पढ़ी थी उस टाइम पे बड़ी जल्दी से याद हो गई थी, अब मुझे फटाफट वापस रिकॉल हो जाएगी। नहीं भाई, take your time, take four minutes, five minutes, even ten minutes, आप ही का टाइम है और इतना सारा टाइम है। अभी अगर आप चीजों को पेशेंटली अच्छे से इज्जत से कर लोगे, जितना कंफर्टेबली इस रिवीजन में मेहनत कर लोगे उतनी कंफर्टेबल आपकी आगे की रिवीजन्स हो जाएंगी। जितना मेहनत आप इस रिवीजन में करोगे उतना मजा आपको आगे की रिवीजन्स में आएगा। मैं बस आपसे एक ही चीज की रिक्वेस्ट कर रहा हूं सर, क्या अपने लिए पढ़ाई को टाइम दे दो। जब आप चीजों को आराम से करते हो ना, मजे लेके करते हो, लुत्फ उठा के करते हो, आपको चीजें भी ज्यादा समय तक रिटेन रहती हैं।
I am not only talking about theory but also practical. ध्यान से सोचना, कभी किसी सवाल में आपने बहुत टाइम लगाया हो, बहुत उसको समय दिया हो, अच्छे से सीखा हो, समझा हो और सॉल्व किया हो, उस सवाल से आपको प्यार हो जाता है। आप कहते हो यार यही सवाल पेपर में चाहिए, उसका मजा ही अलग है, उसका नशा ही अलग है। तो मैं चाहता हूं कि बस आप अपने आप को वो समय दें। डोंट एक्सपेक्ट कि क्विकली क्विकली सब हो जाएगा, किसी से नहीं होता, रैंकर से भी नहीं होता। मैंने आपको दो बार बोला ना मेरी रैंक आई, मेरे से भी नहीं होता था। बट ये जो लोग हैं जो पास हो रहे हैं, इनके अंदर क्या पावर है? पावर ऑफ पेशेंस। आपको थोड़ा पेशेंटली तो काम करना पड़ेगा, थोड़ा टाइम तो देना पड़ेगा। Don't over expect too much from yourself, नहीं, just give it time and चीजें होती हुई जाएंगी। So just make sure you are focusing, you are concentrating on what you are doing and have some patience and trust me results will follow. Clear है? क्लियर सर। तो इसी तरह बस आपने अपने जो चेहरा है ना, हाँ, इस पे एक मुस्कान रखनी है, बड़े अच्छे लगते हो आप। एंड जस्ट मेक श्योर जो भी चीज आप करो उसको पूरी शिद्दत से करो। Just give your best and things will follow, results will follow you. बस आपने अपना साथ बनाए रखना है, that's all that you need to do. तो यूं ही खुशी खुशी मन लगा के पढ़ते रहें, क्योंकि खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। विश यू द बेस्ट। इसी तरह मन लगा के आगे बढ़ते रहो, मुझे पूरा विश्वास है आप अच्छे रिजल्ट से पास होगे। बस आपने लगे रहना है, डटे रहना है, पेशेंटली आगे बढ़ते जाना है, ठीक है? सब कुछ एकदम बढ़िया होगा। तो catch up with you in the next video. अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो do subscribe the channel for more such videos. लगे रहो।